नमस्कार आप देख रहे हैं Zee News आपके साथ मैं हूँ चंदन सिंग तो फुटबॉल वर्ल्ड कप का नया बादशा बन गया है अर्जेंटीना और फुटबॉल के सबसे बड़े सुपरस्टार मेसी का सपना पूरा हो गया एक बेहद रोमांचक मुकाबले में अर्जेंटीना ने फ्रांस तो हराया और 36 साल बाद ये फ्रिताब अपने नाम किया मैच के बाद दुनिया भर में मैसी के फैंस ने जम कर जश्न मनाया है खैं तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से अर्जेंटीना के जीत के बाद धमाकेदार जश्न पूरी दुनिया में शुरू हो गया टेबल पर नाचते हुए मैसी के तस्वीरें वाइरल हुई फ्रांस के समर्थक मायूस हुए और सड़क पर हिंसा पर उतारू हो गए जीत के बाद अर्जेंटीना के खिलारियों ने बस परेड निकाली वहीं अर्जेंटीना के दूतावास में जश्न मनाये गया राजधानी दिल्ली में ये तस्वीरें कतर किये हैं जब वर्ल्ड चैंपियन बनने के बाद अर्जेंटीना के टीम खुली बस में सवार होकर अपने होटल तक गए स्टेडियम के बाहर दोहा की सड़कों पार बड़ी संख्या में अर्जेंटीना के फैंस मौजूद थे ये सब घर से ही हैंडी क्राफ्ट का बिजनस करके हर महीने लाखों कमाते हैं आपको भी ये करना है इनसे सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीचिए अर्जेंटीना ने रोमान चेक मुकाबले में फ्रांस को हरा करके वर्ल्ड चैंपियन का खताब अपने नाम कर लिया 36 साल का इंतजार अर्जेंटीना का पूरा हुआ और इसे पूरा करने में सबसे एहम रोल निभाया टीम के कप्तान और सर्वकालिक महान खिलाडियों में से एक लियोनेल मैसी ने विश्व विजेता खिलाडियों की एक जलक पाने के लिए हजारों की तादाद में फैंस सडकों के दोनों तराफ उम्रे अब अगली तस्वीर आपको दिखाते हैं कैसे लियोनेल मेसी टेबल पर चड़कर जीट का जश्ण मना रहे हैं ये तस्वीरें अर्जेंटीना के ड्रसिंग रूम की हैं जहां मेसी के खुशी साफ साफ देखी जा सकते हैं मेसी जो 2014 में ये खिताब जीतने से चूप गए थे और सबसे बहतरीन खिलाडी में से एक गिने जाते हैं और उनके पास सिर्फ एक खिताब की कमी थी वो था विश्व कप और कल रात ये सपना भी पूरा हो चुका है और आपको तस्वीरे दिखाते हैं अर्जेंटीना की राजधानी भ्यूनस आयर्स की जहां लाखों की संख्या में फैंस मौजूद थे और अर्जेंटीना के वर्ल्ड कप जीत की बॉड़ी पार्टी यहां पर मनाई गई है अर्जेंटीना जिसने कल शुरुवात में दो गोल की बढ़त बना ली थी लेकिन असीवे मिनट के करीब अचानक से गेम पल्टा और उसके बाद फ्रांस ने एक के बाद एक दो ताबर तोड़ गोल दागे और मैच इसके बाद पेनल्टी शूट आउट तक खिचा रोमांचक होता चला गया और इस बीच अरजेंटीना की राज़दाने बियोनस आयरस में सडकों पर लाकों की तादाद में लोग इस विशुकब जीत का जश्ट मनाते हुए यह इंतजार बहुत लंबा था 1986 के बाद अब तक कई बार अरजेंटीना का सपना टूटा लेकिन इस सपने को पूरा किया इसके सबसे जबरदस्त खिलाडी लियोनेल मेसी ने तो कैसे अरजेंटीना ने ये खिताब जीता और कैसे एक बेहत रोमांचक मुकाबले में फ्रांस को माद दी देखिए मैच की हाइलाइट्स में ये सब घर से ही हैंडी क्राफ्ट का बिजनस करके हर महीने लाखो कमाते हैं आपको भी ये करना है इनसे सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीचिए